दिल्ली को नई मुख्यमंतरी मिल गई है आतिशी अब दिल्ली की सरकार चलाएंगी आप सभी को पता दे कि केजरिवाल की इस्तिफ़े के बाद में उन्होंने खुद आतिशी के नाम का प्रस्ताव रखा और अब कुछ ही देर के अंदर गोशना भी होने वाली है और इसी के चलते वे अब आतिशी को दिल्ली का नया मुख्यमंतरी बनाया जारा है लेकिन मुख्यमंतरी बनाने की पीछे दो बड़ी वज़े हैं यह वज़े हम आप सभी को दिखाते हैं हमारी रिपोर्ट में दिल्ली में केजरिवाल सरकार में शिक्षा मंतरी आतिशी दिल्ली की नई मुख्य मंतरी होंगी अरविंद केजरिवाल ने मंगलवार को आम आदमी पाइटी की विधायक दलकी बैटक में उनके नाम का प्रस्ताव रखा आतिशी के नाम का एलान थोड़ी धीर में हो जाएगा शाम को साधी चार बजे केजरीवाल उपराज जपाल विनाय सक्सेना को इस्तिफ़ा सौपेंगे इसी हफते नई CM और कैबिनेट का शपद ग्रेहन भी होगा 26 और 27 सितंबर को दो दिन का विधानसवा सत्र बुलाये गया है 13 सितंबर को शराब नीती केस में सुप्रेम कोट से जमानत मिलने के बाद केजरीवाल ने 15 सितंबर को मुख्यमंतरी पद छोड़ने का ऐलान किया था उन्होंने कहा था कि अब जनता तै करे कि मैं इमानदार हूँ या बैमान जनता ने दाग धोया और विधानसवा चुनाओ जीता तो फिर से कुर्सी पर बैठूँगा वहीं आतिशी को मुख्यमंतरी चुनने के बीचेगी दो वज़े भी सामने आई पहली वज़े बता दे कि केजरिवाल और सिसूदिया के जेल में रहते हुए पाइटी का मजबूती से स्टैंड रखा स्वतंतजा दिवस पर तिरंगा फेराने के लिए केजरिवाल ने आतिशी के नाम की सिफारिश की थी दूसरी वज़े की बात करें तो 2013 के विदान्सवा चनाओ के लिए आपका घोशना पत्र तयार करने वाली समीती का प्रमुक्व सदस्य थी उसके बात से ही पाइटी को विस्तार में एहम भूमिका वै निभाती आई है फिलाल देश्वर्दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लेता है बने रही हमारे साथ नमस्कार